नमस्ते दोस्तों, छायारा सोई में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे बड़ी की सबची बड़ी की सबची आप कई तरह से बनाते होंगे एक बार मेरे तरीके से बना कर देखें आपको बहुत बसंद आएगी चलिए शुरू करते हैं बनाना इसके लिए एक छोटी कटोरी बड़ी ले वजन में देखेंगे तो लगभग 100 ग्राम है और ये घर की बनी हुई है आप चाहें तो मार्केट की ले ले बड़ी को पानी में डाल कर 5 मिनट के लिए भीगा दे और 5 मिनट के बाद इसका पानी निकालेंगे तो ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाती है बहुत जादा देर के लिए ना भीगाए नहीं तो बड़ी तूट जाएगी तो बड़ी थोड़ी सॉफ्ट हो गई है इसी तरह से चाहिए आप बड़े साइस की बड़ियां ले रहे हैं तो तोड़कर छोटे टुकडो में कर ले अब प्रेशर कुकर में तीन टेबल इस्पून सरसो का तेल डाले तेल गरम हो जाए तब इसमें ये बड़ियां डालकर फ्राई कर ले बड़ियों को कम फ्राई ना करें अच्छे से कलर आने तक फ्राई कर ले बढ़ियां अच्छे से फ्राई हो जाए तो निकाल ले अब इसी प्रेशर कुकर में एक टेबल इस्पून तेल डाल दे तेल गरम हो जाए तब आधा छोटा चमच मेधी दाना आधा छोटा चमच साबुचीरा दो सूखी हुई लाल मिर्च तोड़ कर डाल दे हलका सा कलर चेंज होने पर दो तेज पत्ता एक बड़े साइस का प्याज छोटे टुकडों में कटा हुआ ढाल दे प्याज पर हलका सा कलर आने तक फ्राई कर ले अब इसमें दो आलू छोटे टुकडों में कटा हुआ ढाल दे दो मिनट के लिए फ्राई कर ले अब एक मीडियम साइज का टमाटर छोटे टुकडों में कटा हुआ डाल कर फिर से दो मिनट के लिए फ्राई कर ले अब इसमें कुछ मसाले डाले एक टेबल इस्पून धनिया पाउडर एक छोटा चमच हल्दी पाउडर एक छोटा चमच लाल मिर्च पाउडर डाल कर अच्छे से मिला ले मसाले जलेना इसके लिए तीन से चार टेबल इस्पून पानी डाल दे अब चलाते हुए दो मिनट के लिए और भून ले अब इसमें ये भूनी हुई बढ़ियां डाल कर दो मिनट के लिए और भून ले अब इसमें एक से सवा गलास पानी डाल कर एक बार चला ले अब डेड़ छोटा चमच या फिर स्वाद के अनुसार नमक डाल कर एक बार फिर से अच्छे से चला ले पानी अगर कम लगे तो दो से चार टेबल स्पून और डाल दे अब इसका धकन लगा कर मीडियम फ्लेम पर एक सीटी आने के बाद फ्लेम ओफ कर दे और इसका प्रेशर अपने आप से निकलने दे प्रेशर निकलने के बाद अब इसका धकन खोले और इसमें आधा छोटा चमच गरम मसाला और थोड़ी सी बारी कटी हुई धनिया पत्ती डाल कर मिला ले तो बहुत बढ़ियां बढ़ी की सबजी बनी है आलू और बढ़ी दोनों बहुत अच्छे से गल चुके हैं दोस्तो एक बार इस तरह से आप भी बढ़ी की सबजी बनाएं आपको पसंद आएगी इतने आसान और टेस्टी बड़ी की सबजी के लिए एक लाइक और शेयर दो बनता ही है चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर ले